है आपके साथ, मैं हूं अभिषेक सत्यव्रतम। तो शुक्रवार की शानदार तेजी के बाद बाजार में आज हो रहा है सीमित दायरे की का कारोबार और Nifty है हल्की सी तेजी के साथ 24,600 के करीब और Nifty Bank की बात करें तो वहां पर है डेढ़ सौ अंकों के आसपास की गिरावट। हालांकि ब्रॉडर मार्केट का मूड ठीक ठाक है, एडवांस डिक्लाइन आपको काफी बेहतर दिखेगा। करीब 1800 शेयर इस वक्त है हरे निशान में और उसके मुकाबले करीब 700 शेयर कर रहे हैं लाल निशान के साथ कारोबार। आज हम देख रहे हैं कि oil and gas, energy, metal, ये कुछ सेक्टर्स हैं जहां पर आज हमें रौनक दिख रही है और कुछ कुछ IT share जिसमें कि lti mindtree और टीसीएस भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो IT से भी आज हमें सपोर्ट मिलते हुए दिख रहा है। लेकिन IT का मामला थोड़ा सा बटा हुआ है। अगर आपको आ, कुछ शेयर ऊपर दिखेंगे, कुछ शेयर कमजोर भी दिखेंगे, लेकिन ऑटो शेयरों में आज हम देख रहे हैं कि कमजोरी थोड़ी थोड़ी है। मारुति सुजुकी आपको कमजोर दिखेगा, एमएनएम का शेयर आज दो परसेंट के आसपास की मुनाफा वसूली देख रहा है, तो ये शेयर थोड़े कमजोर दिखेंगे और bajaj auto में भी कमजोरी है। तो बाजार थोड़ा सा बटा हुआ जरूर है, लेकिन आपके लिए मौके कहां पर बनेंगे, आखिरी के एक घंटे का ट्रेड आपको बताएंगे थोड़ी देर में और अपने एक्सपर्ट्स को जोड़कर आपके लिए बाजार पर, इंडेक्स पर भी एकदम मुकम्मल आपके लिए रणनीति समझेंगे। लेकिन पहले ये देख लेते हैं कि अगले एक घंटे में हम करने क्या वाले हैं। थोड़ी देर में यानी कि दो बज के पैंतीस मिनट हम लेकर आएंगे क्लोजिंग के ट्रेड्स। दो बज के चालीस मिनट पर ऑप्शन का एक सौदा लेकर आएंगे। तीन बजे होगा मार्केट एट थ्री, यानी कि बाजार खुलने के बाद खबरें कहां पर आई हैं, नतीजे कौन से आए हैं, इसका पूरा का पूरा लेखा जोखा होगा मार्केट एट थ्री में। तीन बज के पाँच मिनट पर हमारा खास सेगमेंट खबर गर्म है, जहां पर हम डीलिंग रूम का हाल समझते हैं अपने एक्सपोर्ट अपने सहयोगी के जरिए। और तीन बज के पंद्रह मिनट पर बीटीएसटी या फिर एसटीबीटी ट्रेड हम आपके लिए लेकर आएंगे। लेकिन चलिए शुरुआत कर लेते हैं बाजार के हाईलाइट्स के साथ। अब तक बाजार में क्या कुछ घटा है, पांच बड़ी बातें आपकी स्क्रीन पर। तो Nifty में सीमित दायरे का कारोबार हो रहा है, चौबीस हजार पांच सौ अस्सी के आसपास है Nifty. और Nifty Bank की बात करें तो दिन की ऊंचाई से साढ़े तीन सौ अंक फिसलकर कारोबार कर रहा है। IT, metal, energy, सरकारी बैंक, ये कुछ सेगमेंट्स है जहां पर आज हमें बाइंग देखने को मिल रही है। ब्रोकिंग वाले शेयरों में तेजी है और एंजल वन तो काफी तेज भाग रहा है। आईआईएफएल फाइनेंस में भी लगातार हम दूसरे तीसरे सत्र में देख रहे होंगे कि अच्छी तेजी है, नौ से दस परसेंट ये दोनों के दोनों शेयर चढ़े हुए हैं। लेकिन केमिकल शेयरों में लगातार तेजी के बाद थोड़ी थोड़ी मुनाफा वसूली आ रही है। बासफ का हम शेयर देख रहे हैं कि आज करीब तीन परसेंट नीचे आकर कारोबार कर रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, जरा ये समझ लेते हैं कि बाजार में शुक्रवार की तेजी के बाद आज जो एक रेंज वाला जो कारोबार है, क्या बाजार इस रेंज से निकलने का अटेम्प्ट करेगा आखिरी घंटे में, या फिर जैसा अब तक हमने कारोबार होता हुआ देखा है पिछले चार घंटे में बिल्कुल वैसा ही कारोबार होगा। डिम्पी हमारे साथ जुड़ गए हैं। डिम्पी, हल्के से गेंद से Nifty के और Nifty Bank में आज डेढ़ सौ अंकों के आसपास की गिरावट, बड़ा सुस्त सा कारोबार है। ये सुस्ती छंटेगी क्या अगले एक घंटे में या फिर ऐसे ही होगा?
सुस्ती के बारे में हमने सुबह भी आपके सामने एक पॉइंट रखा भी था और ये बात भी बताई थी कि मार्केट आज रेंज में फंसा रह सकता है। हमें खुशी भी है, हमें गम भी है। खुशी इस चीज़ की है कि मार्केट बहुत डिसिप्लिन्ड बॉय की तरह काम कर रहा है। एक ऐसा बॉय जिसको पता है कि उसका स्टॉप लॉस क्या है, उसका टारगेट क्या है, उसकी रेंज क्या है। अगर आज कोई आदमी खुल के एक बार चेक करना चाहे तो चेक कर सकता है। आज का जो Nifty का लो लगा है वो लगा है पाँच का सुबह हमने आपके सामने बात रखी थी कि 500 के आसपास की क्लोजिंग है, ये अपने लोस को ब्रेक नहीं करेगा, नहीं हुए ब्रेक। आज का हाई लगना था साढ़े आठ सौ से ऊपर कहीं नहीं जाना था, साढ़े छः सौ पहला टारगेट था, फिर साढ़े आठ सौ दूसरा टारगेट है। तो आज साढ़े छः सौ वाली लिमिट चेक कर लो, छः अड़तीस का आज का हाई लगा है, इसके ऊपर गया ही नहीं दिन भर में और अभी भी उसी एफर्ट्स में कर रहा है। कुल मिला के डेढ़ सौ पॉइंट की हाई और लो की रेंज है, सिर्फ डेढ़ सौ पॉइंट की। इस डेढ़ सौ पॉइंट में ना तो वो ऊपर जा रहा है ना वो नीचे जा रहा है। एग्जैक्टली यही सुबह हमने आपके सामने रखी थी कि तीन चरण में अपने स्टॉप लॉसेस को लगा लेना। पहला साढ़े चार सौ, दूसरा साढ़े छः सौ, फिर तीसरा साढ़े आठ सौ, चार सौ पचास, छः सौ पचास, आठ सौ पचास। याद रखना, ये फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ, चार सौ पचास, छः सौ पचास, आठ सौ पचास, साढ़े चार सौ पार हुआ। जब तक ये ब्रेक नहीं होगा आप इसी रेंज को प्रोटेक्टेड समझिए। साढ़े छः सौ पे नई जर्नी शुरू होगी, साढ़े आठ सौ तक जाएगी। आपका काम कितना है? आपका काम सिर्फ इतना है, जितना साढ़े चार सौ के करीब खरीदेंगे उतना बेहतर, क्योंकि जब आप साढ़े चार सौ के आसपास खरीद रहे हैं आपको सिर्फ पचास पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाना है और आगे बढ़ते जाना है। मार्केट के अंदर कोई एक्साइटमेंट का लेवल नहीं है, मार्केट को न्यूज़ चाहिए, अभी खबर है नहीं, अर्निंग्स निपट चुकी हैं, ग्लोबल मार्केट्स ऑलमोस्ट सारा सेटल्ड है, मार्केट न्यूज़ ड्रिवन है, मार्केट्स इवेंट ड्रिवन है, फैक्चुअल डाटा ड्रिवन है। तो अगर ऐसा कुछ नहीं होगा तो बाज़ार अपने आप को डल कर देगा। एक और बताता हूँ डल कैसे रखेगा आप मार्केट, वह है इंडिया विक्स। आज इंडिया विक्स बढ़ ही नहीं रहा, दिन में एक डेढ़ परसेंट बढ़ा, लेकिन खिसक के वापस से लाल निशान में है। और गलती से अगर ये तेरह और बारह पे आ गया, आप तरस जाएंगे डेढ़ सौ पॉइंट Nifty को ऊपर नीचे होने में, क्योंकि आपको लत लग चुकी है, आदत हो चुकी है कि आपको तीन तीन सौ चार चार सौ पॉइंट का Nifty दिख जाता है। फिर आपसे डेढ़ सौ पॉइंट का जब हाई और लो बनेगा ना, फिर आपको लगेगा बाजार तो चल नहीं रहा, और फिर वही वर्ड इस्तेमाल करोगे जो थोड़ी देर पहले आपने किया कि बाजार बड़ा सुस्त है। सुस्त एक्चुअली वो उसकी वजह से हो रहा है क्योंकि इसके पास अभी ट्रिगर नहीं है प्ले मारने के लिए। दूसरा पॉइंट आ जाते हैं जरा Bank Nifty पे। सुबह भी हमने आपको बताया था कि Bank Nifty एक्स्ट्रॉर्डनरी थोड़ा ज़्यादा कमज़ोर है और इसमें शर्म नहीं है बोलने में, हमें तो बिल्कुल शर्म नहीं है इसमें बोलने में कि देखो Bank Nifty ज़्यादा कमज़ोर है। लेकिन Bank Nifty को भी दो चीज़ें बड़ी ध्यान से रखने होंगी, लेवल्स के हिसाब से मैं बता देता हूँ। पचास, दो सौ पचास, आठ सौ का दायरा होगा। आज आप Bank Nifty का लो चेक कर लो, पचास दो सौ अट्ठानवे यानी कि पचास तीन सौ का लो बना हुआ है, हाई बना हुआ है पचास सात सौ का, तो वही दो सौ से आठ सौ के बीच में Bank Nifty भी आके फंस गया। यही इसकी ओपनिंग है, यहाँ पे वो क्लोज भी करेगा, यही उसके दिन भर का दायरा भी है। दोनों जो लेवल मैंने आपको बताए हैं Nifty और Bank Nifty के, यानी कि पचास हज़ार दो सौ और उसका चौबीस हज़ार चार सौ पचास या फिर चार सौ पकड़ लो आप मोटा मोटी, जब तक ये दोनों ब्रेक नहीं होते बाज़ार के अंदर फॉल नहीं आएगा, नहीं आएगा। और जब तक हम साढ़े छः सौ पार नहीं करते बाज़ार के अंदर एक राउंड की तेज़ी और नहीं आएगी, आप साइडवेज हो सकते हैं। ये कल का सेशन भी हो सकता है, ये परसों भी हो सकता है, हो सकता है पूरा हफ्ता आप इसी रेंज में निकाल दें, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि इंडिया विक्स भी थोड़ा थोड़ा करके डाउन हो रहा है। एडवांस डिक्लाइन एक बार ज़रा स्क्रीन पर दिखाएंगे तो आपको उससे भी आइडिया लग जाएगा कि ओवरऑल बाज़ार किस तरह से बटा हुआ है, उसके अंदर आज के कन्विक्शन नहीं है। आज जो सुबह की चीज़ है ना वही का वही है।
110 से 115 शेयर मैंने जब सुबह आपको कार्यक्रम क्लोज किया था तो यही नंबर दिखा के क्लोज किया था। अब मैं क्लोजिंग वाले शो में बैठा हूँ पाँच घंटे बाद, तब भी मैं आपको वही नंबर दिखा रहा हूँ। एक और चीज़ दिखाता हूँ आपको स्क्रीन पर, रिलायंस सुबह भी 16 से 20 रुपये तेज़ था, अभी भी 16 से 20 रुपये तेज़ है। सुबह से एच डी एफ सी चार रुपये वीक है, अभी से ही अभी तक वो चार रुपये वीक है। तो किसी तरह का बदलाव किसी भी चीज़ में नहीं हो रहा। ये रिलायंस आपके सामने एक सीधी सी लाइन खींची हुई है, दो चार रुपये ऊपर नीचे करने हैं तो कर लो। दिखा दो एक बार जरा, एच डी एफ सी भी तीन रुपये आपको नीचे देखेंगे, दिन भर में कवरिंग हुई, वापस वहीं सीधी सपाट लाइन इसके अंदर भी बनेगी। तो थोड़ा सा वेट एंड वॉच करना चाहिए और इस सेशन को थोड़ा डल सेशन मानना चाहिए। एक चीज़ आपको अच्छी मिलेगी इस मार्केट के अंदर, वह है सेक्टर स्पेसिफिक थेमेटिक शेयर्स के अंदर काम करना। पहले सेक्टर चुनो, बोले सर सेक्टर नहीं खरीद सकते हम, हम तो सिर्फ थीम चुनते हैं। थीम चुनो, थीम नहीं खरीद सकते सर हम, इतना बड़ा हमारे पास पैसा नहीं है, हम तो शेयर चुनते हैं। सेक्टर से थीम, थीम से शेयर, या थीम से सेक्टर, सेक्टर से फिर शेयर पे आ जाओ। जहां आपको लगता है कि ये मेरे हिट हो रहा है, ये मेरे को कन्विक्शन बैठ रहा है, थोड़ा सा पैसा मार्केट के अंदर डालने में कोई बुराई नहीं है। एग्जाम्पल के लिए जब सरकारी कंपनीज मैं आज सुबह देख रहा था तो मेरे को बहुत सारी सरकारी कंपनीज दिखी, लेकिन मेरी अपनी नज़र आके रुकी या मेरा डाटा अपने आके रुका, वो एम एम टी सी पे आके रुका। अभी आप चेक कर लो, बाजार चाहे ऊपर है चाहे नीचे है, एम एम टी सी एक सौ एक पे बताया था, एक सौ पाँच का लेवल था, आज एक सौ पाँच पे, अभी भी एक सौ पाँच पे चल रहा है और किसी तरह की कोई गिरावट नहीं है। ये देखिए साढ़े पाँच परसेंट ऊपर एम एम टी सी। सेलेक्टिव होते जाना है, बस यही आपका और हमारा काम है। आदित्य अरोड़ा हमारे साथ जुड़ रहे हैं, श्रीकांत चौहान हमारे साथ जुड़ रहे हैं। इन दोनों मेहमानों से होगी बातचीत, इन दोनों के इंटेलिजेंस हमारे काम आएगी और काफ़ी कुछ इनसे हम समझेंगे और इनसे हमने पहले भी समझा है, पहले भी जाना है, पहले भी इनसे काफ़ी कुछ सीखे हैं, तो आज फिर से सीखने का मौका है। आप दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया, thank you, thank you very much समय देने के लिए, और अच्छा लग रहा है आप दोनों से बातचीत करने में। आदित्य अरोड़ा, काफ़ी दिनों बाद आप दिखे, शुक्रिया पहले तो समय देने के लिए। हमने जो भी, भी बात सामने रखी है, अगर इसमें कहीं भी कोई गलती है तो हमको ज़रा करेक्ट कीजिए, और दूसरा अपना Nifty और Bank Nifty पे आउटलुक जल्दी से दे दीजिए, फिर हम शेयर्स पे आएंगे।
जी बहुत अच्छा लग रहा है आपके साथ जुड़ के और राखी की सबको बधाई हो। और आपने जो बात कही एकदम सही है, बाजार के लिए कोई मेजर ट्रिगर नहीं है। उसके अलावा ये भी है कि आज थोड़ा सा सुस्ती का माहौल है, लोग त्योहार में बिजी है, लोगों के लिए लॉन्ग वीकेंड है, तो मुझे लगता है थोड़ा गुजरात के साइड, महाराष्ट्र के साइड लोग ज़्यादा त्योहारों में बिजी है, इसलिए बाजार में वॉल्यूम कम है, लिक्विडिटी कम है। On a lighter note and actual में देखें तो बाजार अभी uh, इस तरीके के दायरे में है कि ज़्यादा एक्शन नहीं है और ग्लोबली सेंटिमेंट्स अच्छे हैं और डोमेस्टिकली अगर आप डेरिवेटिव डेटा देखें तो बेरिश डेटा बना हुआ है, इसलिए बाजार एक डायरेक्शन नहीं पकड़ पा रहा, एक फ्लूइडिटी नहीं है बाजार में कि एक या तो आप वन साइडेड तेजी देखें या वन साइडेड मंदी देखें, वो रिफ्लेक्ट भी कर रहा है। जैसे आज Bank Nifty डाउन है, Nifty प्लस है, तो बाजार बहुत डिस्टॉर्टेड है, एक तरफ का ट्रेंड नहीं है। और वो ट्रेंड तभी आएगा अगर हम Nifty फ्यूचर्स की बात करें फॉर एग्जांपल, तो Nifty फ्यूचर्स में जो सपोर्ट बन के आ रहे हैं वो आ रहे हैं ट्वेंटी फोर थाउजेंड थ्री फिफ्टी। जब तक वो लेवल नहीं टूटता तब तक बाजार में बेरिश व्यू है, और अगर twenty four thousand three fifty नीचे की साइड टूटता है तो मुझे लगता है बेरिश ट्रेंड स्टार्ट हो सकता है।
ठीक है, तो आपके लिए इंडेक्स की रणनीति हो गई। चलिए फटाफट अब शेयरों की तरफ बढ़ते हैं और अपने दोनों एक्सपर्ट से समझते हैं कि आपके लिए क्लोजिंग में कौन से सौदे लेने में आपके लिए पैसे बनाने के मौके बनेंगे। श्रीकांत जी नमस्कार, शुरुआत आपसे करेंगे, बताइए आपके Stocks कौन से हैं?
नमस्कार अभिषेक जी, नमस्कार डिम्पी जी। मुझे लगता है देखिए मार्केट में इस पर्टिकुलर लेवल्स पे वैसे मेटल्स और एनर्जी Stocks में अच्छा खासा मोमेंटम बना हुआ है और वहां पे हमें लगता है कि और भी तेजी बन सकती है। स्पेसिफिकली अगर देखा जाए तो मुझे लगता है कि कोल इंडिया ये एक स्टॉक ऐसा है कि जहां पे एक ट्रायंगल फॉर्मेशन बन रहा है और एक अच्छी रैली हुई थी इसमें, तो रैली के बाद का ये कंटिन्यूएशन फॉर्मेशन हम बोल सकते हैं और 520-22 के करीब अभी ये ट्रेड कर रहा है। 545 से लेकर 560 तक के लेवल्स नजर आते हैं। 504 का स्टॉप लॉस रखेंगे, थोड़ा स्टॉप लॉस बढ़ा है, लेकिन हमें लगता है कि मार्केट जैसे कि थोड़ा साइडवेज हो चुका है तो थोड़ा वक्त निकाल सकता है, लेकिन इवेंचुअली हमें लगता है कि ये स्टॉक अच्छा खासा परफॉर्म कर सकता है। साथ ही साथ मुझे लगता है कि वेदांता ये एक स्टॉक है जहां पे हमें लगता है कि करंट लेवल से भी कुछ लॉन्ग पोजीशंस बनाई जा सकती है और उसका भी रीजन यही है कि ये स्टॉक ने काफी अच्छी तरीके से 420-25 के लेवल्स पे एक वापस स्पेसिफिक बाइंग जनरेट की थी, बाइंग इंटरेस्ट इसमें जनरेट हुआ था। और ओवरऑल अगर इसके स्टैटिस्टिक्स को देखें तो हमें लगता है कि ये स्टॉक भी 460 के लिए तैयार हो रहा है। तो करंट लेवल से अगर मैं लॉन्ग करता हूँ 430 में तो जो स्टॉप लॉस है वो काफी नजदीक का है। चार सौ, चार सौ तीस का स्टॉप लॉस रखे, 442 के करीब मिल रहा है ये स्टॉक, तो वेदांता को भी करंट लेवल से लॉन्ग करके चल सकते हैं।
ठीक है, वेदांता में आपके लिए मौके बनेंगे, तीन परसेंट के आसपास की तेजी है और आज हम देख रहे हैं कि मेटल पैक में रौनक है। वेदांता को लेकर तो एक और खबर है कि ये हिंदुस्तान जिंक में अपने स्टेक ऑफलोड कर रहे हैं ओएफएस के जरिए, हालांकि डिस्काउंट पर है, इसलिए हिंदुस्तान जिंक देख रहे हैं कि आज लगातार दूसरे सत्र में ये शेयर कमजोरी के साथ ट्रेड कर रहा है। तो वेदांता हो गया और दूसरा जो शेयर हो गया वो हो गया कोल इंडिया आपके लिए, दोनों के दोनों मेटल और माइनिंग पैक से ही। कोल इंडिया के लिए टारगेट बनेगा आपके लिए 545 और 560 रुपए का, ये दो शेयर हो गए। आदित्य आप बताइए आपके शेयर्स कौन से हैं?
देखिए, एक तो स्टॉक मैंने चुना है कंजम्पशन बास्केट से, वरुण बेवरेज लिमिटेड बहुत टाइम से स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा था, आज एक अच्छा मूव देखने को मिला है, वॉल्यूम बैक्ड प्राइस मूव है, तो इसके साथ बुलिश व्यू बना सकते हैं, पंद्रह सौ में बाय कर सकते हैं, वन फोर टू जीरो रहेगा स्टॉप लॉस और टारगेट रहेगा सिक्सटीन हंड्रेड का। सेकंड स्टॉक रहेगा कैम्स, कैम्स को बाय कर सकते हैं फोर फाइव टू जीरो में, फोर थ्री डबल जीरो रहेगा स्टॉप लॉस और फोर सेवन फाइव जीरो रहेगा टारगेट।
ठीक है, दो शेयर हो गए आपके लिए, कैम्स और दूसरा शेयर हो गया वरुण बेवरेजेस लिमिटेड का। काफ़ी टाइम के बाद ये फोकस में शेयर आया है और कोई रिकमेंड कर रहा है। टारगेट सोलह सौ रुपये का और कैम्स के लिए जो टारगेट होगा वो होगा चार हज़ार सात सौ पचास रुपये का। हमारे साथ आज के फंडामेंटल एक्सपर्ट अभिषेक बसु मलिक जुड़ गए हैं। मिस्टर बसु मलिक, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए, स्वागत है ET Now Swadesh पर। सर, आपसे ये जानना चाहेंगे कि मेटल Stocks हम देख रहे हैं कि रह रह के थोड़ा सा उत्साह वहां पर दिखता है। हालांकि अगर हम ग्लोबल पिक्चर की बात करें, चाइना की स्थिति तो थोड़ी सी कमजोरी है। क्या ये ट्रेडिंग रेंज में ही रहेंगे मेटल वाले Stocks या फिर आपको कुछ इसमें ट्रिगर बनते हुए दिख रहे हैं?
मेरे हिसाब से ट्रेडिंग रेंज में रहना चाहिए, क्योंकि जैसे आपने बताया चाइना एक बहुत ज्यादा बड़ा ओवरहैंग है मेटल्स के लिए दुनिया भर में, और ये शायद ऊपर इसलिए भी जाता है क्योंकि हमारा डोमेस्टिक डिमांड स्ट्रांग है और कहीं ना कहीं हमें ये उम्मीद होता है कि एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा दिए जाएंगे अगर चाइना ज्यादा डंपिंग करता है तो। तो ये एक मतलब बहुत ज्यादा पुश एंड पुल कंटिन्यू करेगा। बट मुझे ऐसा लगता है कि अगर ग्लोबली कमोडिटी का प्राइस गिरता है, जो कि चांसेस ज्यादा है क्योंकि चाइनीज मैन्युफैक्चरिंग में अभी प्रॉब्लम्स और चाइनीज डिमांड में अभी प्रॉब्लम है, तो बहुत ज्यादा तो ऊपर नहीं जाना चाहिए। तो ये ट्रेडिंग रेंज में रहने का चांसेस ज्यादा है।
ठीक है, ट्रेडिंग रेंज में आप कह रहे हैं कि ज़्यादा रहेगा आज, क्योंकि ग्लोबल मार्केट्स जैसे ठीक होंगे तो फार्मास्यूटिकल्स, आईटी, मेटल्स, ये तीन सेगमेंट तो ऐसे हैं जो अपने आप ही अपने आप से ठीक होने लगेंगे। अच्छा, ये सारे मैक्रोज भी होते हैं, ऐसा नहीं है कि एक ही दिन में ख़राब होंगे ये। इनके पास तीन चार मेजर इक्वेशंस जुड़ी होती हैं। फर्स्ट डॉलर रुपी इक्वेशंस, अगर आप इंडिया से काम कर रहे हैं तो। सेकंड, फिर मैक्रो इंडिकेटर्स ठीक होना चाहिए। चौथा, चाइना सबसे बड़ा वेटेज रखने वाला शहर देश बन जाता है इसके अंदर। तो बहुत सारे मल्टीपल्स होते हैं जब आप मेटल्स को चेक करते हैं, और इसका सबसे बेहतरीन तरीका है कि जब भी आपको ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन थोड़ी भी ठीक होते हुए दिखे, तुरंत मेटल्स को खरीद लो। रीजनिंग धीरे धीरे करके आएगी, बट इम्पैक्ट पहले आ जाएगा। ठीक, तो ये आपको थोड़ा सा कैलकुलेशन में जानना है। और एक और चीज़, मेटल्स में जो लोग भी ट्रेड करते हैं ना, उनको थोड़ा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्मार्ट होना चाहिए। टाइम पे आते ही टाइम पे निकल भी जाना चाहिए। ये ऐसे वाले शेयर्स नहीं है कि आपने ले लिए और आप बैठे हो, क्योंकि फिर आपके पास अच्छी अपॉर्चुनिटी मिस कर दोगे, क्योंकि थोड़े स्लो मूवर्स होते हैं, बहुत फास्ट नहीं चलते अगर कुछ शेयर्स को छोड़ दिया जाए तो। आगे बढ़ें, कुछ एक और शेयर्स जरा चेक करवा लेते हैं आज के मेहमानों से और उनसे जरा समझते हैं क्या करना चाहिए। न्यू इंडिया इंश्योरेंस के नाम से कंपनी है, इंश्योरेंस की कंपनी है न्यू इंडिया इंश्योरेंस। लेके आइएगा जरा, ढाई सौ रुपये के आसपास की कंपनी, चार परसेंट ये शेयर ऊपर है। यस, ये भलाई पाँच परसेंट ऊपर है। आज की क्लोजिंग इसकी अच्छी मिल रही है। एक बार आदित्य जी जरा चेक करना।
बिल्कुल, आपने अच्छा स्टॉक ढूंढा है। नीचे से अच्छा रिबाउंड इसमें देखने को मिल रहा है और इंश्योरेंस पे इसमें जो स्ट्रेंथ है लास्ट एक दो महीने में वो अच्छी है। तो न्यू इंडिया इंश्योरेंस के साथ बाय कर सकते हैं, जा सकते हैं, बाय कर सकते हैं 250.50 में। स्टॉप लॉस रहेगा 236 का और टारगेट रहेंगे इसमें 270 से लेके 280 के।
डन, 280 तक के टारगेट है। एक्चुअली मेरा भी टारगेट 280 तक का ही है। आ, मैं किसी वजह से अपने चार्ट आपको नहीं दिखा पा रहा, नहीं तो दिखाता तो दो छिहत्तर तक का टारगेट हमने मार्क कर रखा था बाकायदा। एग्जैक्टली सर ने 280 तक के टारगेट ही आपको बोले हैं। थोड़ा थोड़ा प्लस करना, धीरे धीरे करके पुल बैक शुरू कर रहा है एक्चुअली में, और इसका confirmation of a pull back है वो दो पैंतालीस के ऊपर का है। तो अभी सिर्फ पाँच रुपये ही ऊपर आया है उस दो पैंतालीस के कन्फर्मेशन से, तो पक्का हो गया है। बस धीरे धीरे बस इसको और चलेगा, तो आप अपना पैसा यहाँ पे डिप्लॉय कर सकते हो बट लो वॉल्यूम के साथ। आगे बढ़े, एक दो शेयर जरा और चेक कर लेते हैं श्रीकांत सर से। श्रीकांत जी, आ, एक शेयर जरा आप चेक करना, उस शेयर का नाम है पिरामल एंटरप्राइजेस। ये हज़ार के ऊपर आ नहीं रहा सर, हज़ार के दाएं बाएं आके फिर से खड़ा हो गया है। आपको पता है ना सर, ये हज़ार के ऊपर गया था पहले पिरामल एंटरप्राइजेस, फिर एक नेगेटिव खबर आ गई थी, ब्रोकिंग हाउसेस की रिपोर्ट आई, उस दिन उसे दस परसेंट टूटा, next day seven percent recover हुआ, आज फिर से चार परसेंट रिकवर है। लेकिन ये पूरी प्रोसेस टूटने और रिकवरी की वो इसको हज़ार के आसपास ही रख देती है। हज़ार से ऊपर ना जाने इसके अंदर फील गुड होने लगता है, हज़ार के नीचे फील बैड होता है। जरा बताइए सर, नौ छियासी पे काम कर रहे हैं, हज़ार के ऊपर आने दें या फिर अभी आ जाएं इसके अंदर थोड़ी बहुत पोजीशन ले लें?
नहीं बिल्कुल, इनफैक्ट डिम्पी जी अगर आप पिरामल एंटरप्राइजेस के जैसे आपने भी बताया वैसे ही सिमिलर सॉर्ट ऑफ पैटर्न बना हुआ है, काफी वॉलेटाइल है और एक अच्छी इसमें अच्छी एक रैली बनी थी। उस रैली के बाद इतना बड़ा करेक्शन एक्सपेक्टेड बिल्कुल भी नहीं था, आ, लेकिन करेक्शन हुआ है। तो अब मुझे लगता है कि यहाँ से इसमें एक पुल बैक बन रहा है और ये पुल बैक शायद एक हजार दस बीस तक लेके आ सकता है स्टॉक को। लेकिन जैसे कि इसमें एक बड़ा सेल ऑफ हुआ था, एक बड़ी एक सेलिंग की एक एक सेलिंग का ट्रेंड बना था, मुझे लगता है कि इसमें केयरफुल रहना जरूरी है। हायर लेवल्स पे 1010 1020 के करीब मुझे लगता है कि लॉन्ग पोजीशंस को कम करें और जब तक ये स्टॉक अपने प्रीवियस हाई को यानी इमीडिएटली हाईएस्ट लेवल को एक हज़ार पैंसठ को क्रॉस नहीं करता तब तक हमें लगता है कि इसमें बचना जरूरी है। ये स्टॉक शायद इसी रेंज में और कंसोलिडेशन करते हुए नजर आ सकता है। लेकिन मैं ये कहूंगा कि इस पर्टिकुलर अगर इस पर्टिकुलर स्टॉक के सामने अगर किसी और को अगर मुझे सब्सटीट्यूट के बेसिस पे अगर लेना है तो मैं कहूँगा कि यहाँ पे जियो फाइनेंस को लॉन्ग किया जा सकता है। 330, 332 के करीब अभी ये ट्रेड कर रहा है। आ, काफी अच्छा टेक्निकल पैटर्न बना है, डबल बॉटम जैसा फॉर्मेशन है या हायर बॉटम फॉर्मेशन बोल सकते हैं। वॉल्यूम्स बढ़ते जा रहे हैं, तो करंट लेवल से अगर जियो फाइनेंस को खरीदते हैं 330, 32, 35 में, तो टारगेट्स जो नजर आते हैं वो वापस से 360 से लेकर 365 के भी हो सकते हैं। और स्टॉप लॉस जो है वो काफी नजदीक का है, तो 319 का यानी 320 का स्टॉप लॉस रखना है और टारगेट्स 360-70 के नजर आते हैं।
ठीक है, बात कुल मिला के है कि घर की कंपनी है दोनों। आप जानती हैं कि पिरामल एंटरप्राइजेस किनके समधी हैं, जिनके समधी हैं उनकी ही एक कंपनी भी है जियो फाइनेंशियल्स। तो कहीं पैसा नहीं जा रहा, पैसा घूम फिर के परिवार में ही रहेगा। अब आपको डिसाइड आपको करना है। देखो जी, पिरामल एंटरप्राइजेस की जगह हम जियो में चले जाते हैं, है ना, तो जियो में आपका कंफर्ट भी है। अच्छा, दूसरा एक पॉइंट, पिरामल एंटरप्राइज पहले फार्मास्यूटिकल्स की थी कंपनी, अब हट गई है, तो पिरामल फार्मा तो अलग हो गया, तो ये भी कोर बिजनेस में उसी का ही है। और आज ही पिरामल एंटरप्राइज पे ना प्रमोटर ने अपना स्टेक बढ़ाया है, छः लाख शेयर खरीदे हैं मार्केट से, मैसेज देने के लिए कि देखिए कोई दिक्कत नहीं है, ये जो रिपोर्ट वगैरह आई थी सब सब अप साइड में रखो आप, और नौ चौरासी का रेट है, तो आपको आप देख लो जैसे आपको ठीक लगे। मेरे को लग रहा है कि सर का सुझाव भी ठीक है कि भैया अगर आपको फाइनेंस में रहना है तो जियो फाइनेंस देखने में ज़्यादा समझदारी है। छोटा स्टॉप लॉस है तीन बीस का और तीन पैंसठ तक का टारगेट है। लगा दीजिए स्टैंप लगाइए जियो फाइनेंस पे और स्टैंपिंग क्लियरली कीजिएगा बाय की बाकायदा, और स्टॉप लॉस टारगेट अगर सर बता रहे हैं तो अच्छे से नोट कर लीजिएगा, मैंने भी नोट किया है। तीन बीस का स्टॉप है, तीन पैंसठ का टारगेट है, जियो फाइनेंशियल पे बाय की स्टैंपिंग लगी है। एक ऑप्शंस का ट्रेड भी आपके सामने रखते हैं। अजीत मिश्रा हमारे साथ जुड़ रहे हैं रैली सिक्योरिटी से, लेते हैं उनसे ट्रेड एक। अजीत सर, ऑलरेडी 12 बजे के शो में आपने एक हमको ऑप्शंस का ट्रेड दिया हुआ है, एच यू एल की सत्ताईस सौ वाली कॉल, वो मैंने नोट कर रखा है, पैंतालीस का स्टॉप लॉस है, पैंसठ पे दिया था और 105 110 तक का टारगेट आप बता रहे थे। अभी उसमें भी रहना है, एक तो वो क्लियर कर दो, और दूसरा आ, अभी का ऑप्शंस का ट्रेड कौन सा है सर?
शुक्रिया डिम्पी। बिल्कुल देखिए, जो हमने एचयूएल की बात की थी वो इंटैक्ट है और जिस तरीके से हम मार्केट का टोन देख रहे हैं कि अभी भी बहुत सेलेक्टिव होके मार्केट में बाइंग हो रही है, तो आई एम श्योर कि ये जो एफएमसीजी मेजर्स हैं, लाइक चाहे आईटीसी हो चाहे एचयूएल हो, इनमें अभी रूम बाकी है, तो ये देखते हुए डेफिनेटली आपको बने रहना चाहिए उसमें। और साथ ही साथ मुझे लगता है कि कुछ एक Stocks जहाँ पे कि अब थोड़ा सा बाइंग इंटरेस्ट इमर्ज हो रहा है, पेंट काउंटर्स बेसिकली उसमें एशियन पेंट्स को अगर आप फोकस करेंगे तो यहाँ पे आपको इंडिकेशन मिल रही है कि एक मार्जिनल डिप जिसने अपने मेजर एवरेजेस के पास आया है और वहाँ पे एक पिवट फॉर्म करके अब दोबारा से तैयार है रिकवरी के लिए। और जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि क्रूड में भी हाई लेवल्स पे प्रॉफिट टेकिंग आ रही है, डिक्लाइन देखने को मिल रहा है, तो वो भी एक फेवरेबल फैक्टर है जो कि हेल्प कर सकता है पेंट काउंटर्स को इस पॉजिटिव टोन को कंटिन्यू करने में। तो 3100 वाली कॉल जो कि करीब अभी 29, 29.5 के पास ट्रेड कर रही है, इसको आप लॉन्ग कर सकते हैं 22 के स्टॉप लॉस के साथ 45 तक के टारगेट्स के लिए।
एक और ऑप्शंस का ट्रेड है एचयूएल वाला, मैंने आपसे दिन में जो लिया था वो पता करके आपको नक्की कर दिया, यानी कि फाइनल है, आप उसमें बने रहना। सत्ताईस सौ की कॉल है, ठीक है, पैंतालीस का स्टॉप, एक सौ पाँच का टारगेट। जो अभी ताज़ा ताज़ा ट्रेड मिला है वो एशियन पेंट का है, इकतीस सौ। फोटो खींच लो इसकी, ज़्यादा आसान रहेगा, तब आपको याद भी रहेगा, नहीं तो लिख लिया करो कॉपी पे। इकतीस सौ की स्ट्राइक की कॉल है, इसको खरीदना है, उनतीस से तीस रुपये का रेट है, भाव डाल के डालना, मार्केट मत लेना। पैंतालीस रुपये का टारगेट है, बाईस रुपये का स्टॉप लॉस है, सात रुपये जाएंगे और वैसे पंद्रह रुपये आएंगे, तो रेशो के हिसाब से पंद्रह सौ और तीन हज़ार रुपये का स्टॉप लॉस और प्रॉफिट टारगेट आपके स्क्रीन पर आपके पास नोटिस हो गया। एशियन पेंट इकतीस सौ की कॉल है। छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं।
In association with SBI, solid bank की सॉलिड बैकिंग।
स्वागत है आपका फिर से ब्रेक के बाद। बाजार की सुस्ती छटने रही है, रेंज का ही बाजार है। Nifty Bank है डेढ़ सौ अंक नीचे और Nifty की बात करें तो चालीस पचास अंकों की हल्की सी तेजी है। मतलब ये तेजी क्या ही कहें, चौबीस साढ़े चौबीस हजार के बेस पर अगर पचास अंक ऊपर अगर Nifty, क्या कहा जाए उसको। लेकिन कुछ कुछ पैक्स में हम देख रहे हैं कि ये मोमेंटम बहुत जबरदस्त है। अच्छा, अगर आप दिग्गजों से हटके अगर आप मिड कैप में स्मॉल कैप में देखेंगे ना, तो बहुत सारे ऐसे शेयर्स हैं जो बहुत अच्छी रौनक दिखा रहे हैं। उसमें से एक है शुगर पैक। शुगर शेयरों में जोरदार तेजी है। आप देखिए श्री रेणुका हो या फिर बलरामपुर चीनी हो या डी पैरी हो, ये तमाम Stocks आपको अच्छी तेजी आज दिखाते हुए दिखेंगे। ट्रिगर्स क्या हैं शुगर शेयरों के लिए और क्या ये मिठास बनी रहेगी, इस पर ज्यादा डिटेल के साथ हमारे सहयोगी विश्वमोहन कुमार जुड़ गए हैं। विश्वमोहन, बताइए क्या ट्रिगर्स बन रहे हैं शुगर शेयरों के लिए?
पूरे सेक्टर में सब कुछ मीठा मीठा चल रहा है। इस पूरे वैल्यू चेन से जुड़े हुए जितने भी लोग हैं सबके लिए ये फायदेमंद अभी साबित हो रहा है, क्योंकि अगर आप शेयर होल्डर्स देखें तो शेयर चल रहे हैं, उनको फायदा हो रहा है। मिलों को कोई दिक्कत नहीं, कैश फ्लो उनका बेहतर हो चुका है एथेनॉल पर फोकस की वजह से। अगर ग्राहकों के लिहाज से देखें तो उनके लिए भी दाम नहीं बढ़े हैं, पॉलिटिशियंस के लिए भी चिंता खत्म हो चुकी है और किसानों को भी सही समय पर भाव मिल रहा है। अब बात करते हैं सेक्टर को लेकर कि सेक्टर में ये तेजी क्यों है, क्योंकि इथेनॉल पर लगातार यहाँ पर फोकस बना हुआ है और अब खबर आ रही है कि 2022-23 के बाद अब पहली बार इथेनॉल की कीमतें बढ़ाई जा सकती है। तीनों जहां से इथेनॉल करते हैं, शुगर, शुगर जूस की अगर बात करें, बी मोलासेस और सी मोलासेस, तीनों के प्राइसेस यहां पर बढ़ाने पर विचार चल रहा है। इथेनॉल के अगर टारगेट की अगर बात करें तो सरकार जो टारगेट 2030 तक 20% ब्लेंडिंग का लक्ष्य सरकार ने तय कर रखा था, उसे 2025-26 तक ही पूरा होने की उम्मीद है। हम 13% ब्लेंडिंग को क्रॉस भी कर चुके हैं। पीएमओ में पिछले ये हफ्ते 10 दिन पहले एक बैठक हुई थी जहां पर डीजल में भी अब इथेनॉल ब्लेंडिंग पर विचार हो रहा है, उसको लेकर भी चर्चा हो रही है। ट्रायल रन पहले भी हुआ था, आगे भी ट्रायल रन होगा। फिर से शुगर की जो एमएसपी है, जिसे मिनिमम सेलिंग प्राइस कहते हैं चीनी के लिए, वो भी बढ़ाने पर विचार चल रहा है। 2019 के बाद पहली बार वो भी बढ़ाया जा सकता है। तो ये सारी खबरें अच्छी है। साथ ही दाम लगातार ऊपर की तरफ बढ़ ही रहे हैं, चाहे वो इंटरनेशनल मार्केट में हो और घरेलू बाजार में भी। इंटरनेशनल मार्केट में भी अब धीरे-धीरे दाम फिर से ऊपर की तरफ जाने शुरू हो चुके हैं। अब बात कर लेते हैं कंपनियों के लिहाज से। बलरामपुर चीनी को आप देखें तो ये रिकॉर्ड ऊंचाई पर है। पिछले एक साल का ही अगर प्रदर्शन देखें तो जबरदस्त तेजी के दौर से बलरामपुर चीनी है और सबसे सेकेंड सबसे बड़ा प्लेयर है इथेनॉल उत्पादन में, और वहां पर लगातार कंपनी का परफॉर्मेंस आप देखें, पहली तिमाही के जो नतीजे थे उसमें वॉल्यूम और रियलाइजेशन फ्रंट पर दोनों में काफी सुधार दिखा था और कंपनी यहाँ कैपेसिटी भी बढ़ा रही है। तो ये सारे फायदे कंपनियों को दिख रहे हैं। सभी कंपनी, कौन-कौन सी ऐसी कंपनियां जो इथेनॉल प्रोडक्शन में लीडिंग कंपनियां जो उसके बारे में बता दूं तो सबसे बड़ी कंपनी है श्री रेणुका शुगर। जब अगर उनके अगर इथेनॉल उत्पादन की अगर बात करें तो 1250 किलो लीटर वो प्रतिदिन की उनकी क्षमता है। उसके बाद बलरामपुर चीनी, फिर बजाज हिंदुस्तान आता है, फिर त्रिवेणी और, और डालमिया शुगर जैसी कंपनियां हैं। तो कुल मिलाकर कहें तो अभी फिलहाल माहौल शुगर कंपनी के लिए काफी पॉजिटिव दिख रहा है। देखते हैं आगे सरकार किस तरह से फैसले लेती है, इथेनॉल के दाम बढ़ती है तो डेफिनेटली आगे और फायदा होगा।
बिल्कुल, शुक्रिया विश्वमोहन। तो विश्वमोहन ने बड़े ही विस्तार से बता दिया कि ट्रिगर क्या बन रहे हैं और आज हम देख रहे हैं कि त्रिवेणी इंजीनियरिंग 9% ऊपर है। इसके अलावा केसीपी, राष्ट्र, राष्ट्रीय शुगर, ये कुछ और शुगर Stocks हैं जहां पर तेजी है। बलरामपुर चीनी ने तो बाकायदा आज अपना रिकॉर्ड स्तर भी छू लिया, अच्छी तेजी लगातार उसमें बनी है। अब नए मौके कहां पर बन रहे हैं ये ज़रा समझ लेते हैं, हमारे एक्सपर्ट्स आपके साथ तैयार ही हैं। एक फंडामेंटल चेक भी ले लेते हैं। वैसे अभिषेक, जरा आप ये बताइए कि शुगर में जो तेजी जो बन रही है ये उम्मीदों पर बन रही है कि अच्छा ये चीज़ें हो जाएंगी, सरकार की तरफ से मिनिमम सेलिंग प्राइस बढ़ जाए चीनी की, आ, या फिर एथेनॉल के प्राइसेस बढ़ जाएं। आपको लगता है कि ये लॉन्ग टर्म प्ले रहेगा, मतलब ये मोमेंट्री चीज़ें अगर हो भी गई तो भी होल्ड करके रखना चाहिए शुगर Stocks को?
जी हाँ, आई मीन, अगर देखा जाए तो स्ट्रक्चरली शुगर का जो सेक्टर में सिक्लिकलिटी हुआ करता था पहले, वो धीरे-धीरे कम हो रहा है, वो एक दिन में कम नहीं होगा, लेकिन एक सिक्लिकल, कंप्लीटली सिक्लिकल सेक्टर से ये धीरे-धीरे थोड़ा सा स्ट्रक्चरल स्टोरी में बदल रहा है। टाइम लगेगा, लेकिन जो अभी आपने कवर किया, जो जो ट्रिगर्स हैं शुगर में, वो सारे मीडियम टर्म ट्रिगर्स हैं और मेरे हिसाब से ओवर अ पीरियड ये ethanol blending is a very big positive, तो ये uh, मेरे हिसाब से अच्छा uh, एक अपॉर्चुनिटी है।
अपॉर्चुनिटी अच्छा है, लेकिन ट्रेड के लिए अपॉर्चुनिटी कहाँ अच्छा है श्रीकांत जी, जरा आप चेक करके बताइए। और दिग्गजों की बात होती है कि श्री रेणुका या फिर बलरामपुर चीनी, और अक्सर कॉल्स भी उन्हीं पर आती हैं। कोई नए प्लेयर आपके रडार पर आ रहे हैं क्या?
देखिए, यहाँ पे अगर स्पेसिफिकली अगर टेक्निकल पैटर्न की अगर बात करें तो बलरामपुर चीनी ने इनफैक्ट देखा जाए तो काफी बड़ा कंसोलिडेशन किया था, यानी कि लगभग एक साल का कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट हुआ है। और ऐसे ब्रेकआउट में मुझे लगता है कि मोस्ट ऑफ द टाइम जो टारगेट्स निकल के आते हैं वो अचीव होते हैं। हमें लगता है कि ये स्टॉक साढ़े छह सौ के लेवल्स तक जा सकता है। साथ ही साथ मुझे लगता है कि प्राज इंडस्ट्रीज यहाँ पे भी आ, काफी अच्छे ओवरऑल प्राइस रिवर्सल पैटर्न के बाद इसमें एक ब्रेकआउट पैटर्न बन रहा है। तो ये भी स्टॉक हमें लगता है कि इवेंचुअली आने वाले कुछ महीनों में साढ़े नौ सौ से लेकर हजार के लेवल्स दिखा सकता है। ये प्योरली बेस्ड ऑन टेक्निकल्स है और ये मैं बड़े टारगेट्स इसके लिए दे रहा हूँ बिकॉज इनमें काफी बड़ा कंसोलिडेशन था और उस कंसोलिडेशन के बाद में आ, उसके बाद इसमें रिकवरी बनी है। लेकिन अगर आपने जैसे भी स्पेसिफिकली कहा कि कोई नया स्टॉक, कोई नया आ, इस पर्टिकुलर सेक्टर में कोई नया कोई कैंडिडेट उभर के आ रहा है क्या, तो मैं कहूँगा यस, बजाज हिंदुस्तान ये एक स्टॉक ऐसा है कि जिसे हमें आ, हमारे एक वॉच लिस्ट में रखना जरूरी है। वैसे स्टॉक काफी छोटा है, यानी कि चालीस बयालीस रुपए के करीब ट्रेड कर रहा है, लेकिन कंपनी काफी बड़ी है। इसमें क्रशिंग एज वेल एज मैं कहूँगा कि जितने भी बाकी के जो इसके अंदर के जो रिफाइनिंग के जो रिक्वायरमेंट्स होते हैं वो सभी हैं। तो करंट लेवल से मुझे लगता है कि यहाँ पे अगर आप इसके लॉन्ग टर्म पैटर्न को देखें तो इसमें एक राउंडिंग बॉटम जैसा फॉर्मेशन बना है, जो इंडिकेट कर रहा है कि ये स्टॉक आने वाले कुछ महीनों में, सालों में शायद सौ रुपए के लेवल्स भी रीच कर सकता है। लेकिन करंट लेवल से अगर मैं लॉन्ग करता हूं तो मेरे लिए स्टॉप लॉस रहेगा थर्टी सेवन रुपीज का और टारगेट्स नजर आते हैं मुझे पचपन रुपए के। तो करंट लेवल से बजाज हिंदुस्तान को लॉन्ग करें, स्टॉप लॉस रखे थर्टी सेवन, टारगेट्स रखे पचपन के।
छोटा स्टॉप लॉस, बड़ा टारगेट, सैंतीस रुपए का स्टॉप लॉस यानी कि चार पांच रुपए नीचे का, और पचपन रुपए का टारगेट आपके लिए बनेगा बजाज हिंदुस्तान में। आपको नया अगर कोई ट्रेड लेना हो तो आप इस शेयर में लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे और अब वक्त हो गया है हमारे खास सेगमेंट मार्केट एट थ्री का।
तो बाजार खुलने के बाद किन शेयरों को लेकर खबरें आई हैं, कहां पर एक्शन बढ़ रहा है, ये तमाम खबरें लेकर हमारे साथ जुड़ गए हमारे सहयोगी गौरव जवलकर। गौरव बताइए, कहां पर एक्शन हो रहा है?
जी हाँ, तो आज अगर हम एक्शन की बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं ग्लेनमार्क फार्मा की, क्योंकि यहाँ पे ग्लेनमार्क थेरेप्यूटिक जो है, जो कि यूएस की सब्सिडरी है, वहाँ पे एक नया प्रोडक्ट जो है उन्होंने लॉन्च किया है आई ड्रॉप्स के रूप में। और अगर हम बात करें इस प्रोडक्ट की तो कहीं पे मार्केट अपॉर्चुनिटी जो है वो 26.4 मिलियन डॉलर्स की एक मार्केट अपॉर्चुनिटी है और इसके चलते हुए इसमें आज शेयर में एक तेज़ी देखने को मिली थी। और इसी के साथ साथ हमने ये भी देखा कि मोतीलाल ओसवाल जो है वो उन्होंने बाय रेटिंग पे अपग्रेड करते हुए टारगेट प्राइस जो है स्टॉक का वो 1850 रुपीज़ पे बढ़ा दिया था और इसकी वजह से भी एक आज के दिन में तेज़ी देखने को मिली थी। अगली बात करते हैं पिरामल एंटरप्राइजेस की, क्योंकि यहाँ पे अगर हम बात करें तो प्रमोटर ने जो है अपना स्टेक 46.30 परसेंट पे लेके गए हैं, जो कि पहले 46.03 परसेंट पे था। तो ये जो स्टेक उन्होंने बाय किया है 0.27 परसेंट का, इसकी वजह से हमने देखा इस शेयर में भी आज के दिन में तेज़ी देखने को मिली थी। अगली बात करते हैं जुबिलेंट फार्मानोवा की, क्योंकि यहाँ पे कंपनी की जो सब्सिडरी है वो 80 परसेंट स्टेक एक्वायर करने वाली है पियरा फेबर लैब्स में, और इसका एक्विजिशन का कॉस्ट जो है वो 4.4 मिलियन यूरोज होने वाला है। एक्विजिशन जो है वो अगले दो सालों में होने वाला है और इस एक्विजिशन की वजह से बायोलॉजिक्स और एडीसी के स्पेस में कंपनी को आगे जाके ग्रोथ मिल सकती है और इसके चलते हुए हमने इस स्टॉक में भी एक तेज़ी देखने को मिली थी। अगली बात करते हैं वोल्टास की, क्योंकि यहाँ पे अगर हम बात करें तो कहीं पे एक बुलिश व्यू जो है वो हमें आज के दिन में ब्रोकरेजेस की तरफ से देखने को मिला था। जेफरीज ने टारगेट प्राइस जो है वो उनका वो बढ़ा के सेवनटीन हंड्रेड एंड सेवेंटी रुपीज़ का दिया था और इसी के साथ साथ नमूरा की तरफ से भी हमें एक टारगेट प्राइस अपग्रेड देखने को मिला। उन्होंने अपने टारगेट प्राइस बढ़ा के एटीन हंड्रेड एंड फिफ्टी सेवन रुपीज़ का दिया है, क्योंकि उनका मानना है कि कहीं पे ग्रोथ आउटलुक जो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहा है कंपनी के लिए। आगे जाके जो प्रोजेक्ट्स रहेंगे वो भी अच्छे खासे रिसीव होते हुए हमें देखने को मिल सकते हैं और इसी के साथ साथ मैनेजमेंट की तरफ से एक हाई सिंगल डिजिट मार्जिन जो है ईएमपी सेगमेंट में वो हमें देखने को मिल सकता है। तो इन सब Stocks में आज हमें इन सब वजह से तेज़ी देखने को मिली थी। आगे जाके भी इन सब Stocks में नज़र रखना काफ़ी ज़रूरी रहेगा, क्योंकि आज एक अच्छा ट्रैक्शन जो है वो इन सब शेयर्स में हमें देखने को मिला था।
ठीक है गौरव, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. आपने तीन बजे तक की ये मेहनत करके सारे शेयर्स हमारे लिए निकाले, बताए क्या खबर है, क्या चीज़ें हैं, इसके लिए बहुत शुक्रिया। कुणाल परार को जोड़ लेते हैं, चॉइस ब्रोकिंग से हमारे साथ हैं। कुणाल जी नमस्ते। आ, वैसे तो आज ट्रेडिंग थोड़ी कम हो रही है, वॉल्यूम भी कम है, त्यौहार भी चल रहा है, आपको पता ही है सारी चीज़ें। और ज़रा मेरे को बताइएगा कि आपकी नज़र किस शेयर पे है, अपने ट्रेडिंग कॉल से कीजिए शुरुआत सर।
डिम्पी जी आपको बहुत बहुत शुभ दिवस। एंड ट्रेडिंग कॉल की बात करें तो दो कॉल है, सनफ्लैग है और uh, नितिन स्पिनर है। सबसे पहले सनफ्लैग की बात कर लेते हैं। 220 के अराउंड स्टॉक ट्रेड कर रहा है, 210 के एसएल के साथ यहाँ पे खरीदारी करके चलने की सलाह रहेगी। 228 का पहला टारगेट है जो उसका 50 एमए भी है, और जैसे ही 228 ब्रेक होगा 240 तक के भी टारगेट हमें यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। तो सनफ्लैग पहला कॉल 210 के एसएल के साथ खरीदेंगे।
228, 240 दो टारगेट। एंड दूसरा नितिन स्पिनर, जिस हिसाब से स्टॉक में हमें मोमेंटम देखने को मिली है, एक अच्छे खासे लेवल आने वाले दिनों में हमें यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। तो नितिन स्पिनर यहाँ पे खरीदारी करके चलने की सलाह है। एसएल जो रहेगा 421 का रहेगा, 421 का एसएल हम यहाँ पे मेंटेन करके चलेंगे। 442, 442 का पहला टारगेट है और जैसे ये क्रॉस होता है चार सौ सत्तावन, फोर फिफ्टी सेवन का दूसरा टारगेट भी हमें यहाँ पे देखने को मिल सकता है।
सर नितिन स्पिनर्स भी हमने एक बार पहले भी नोटिस करके आपको बताया था इस शेयर के बारे में, और जब बांग्लादेश वाला मैटर चल रहा था उसके बाद ये शेयर काफ़ी चला, थोड़ा साइडवेज हो गया, अब फिर से सर की लिस्ट में आ रहा है। तो नितिन स्पिनर्स पे लगाइए जरा एक कॉल। और थोड़ी देर पहले हम बजाज हिंदुस्तान के बारे में जिक्र कर रहे थे, श्रीकांत चौहान ने आपको बजाज हिंदुस्तान के बारे में बताया, चालीस बयालीस रुपये का शेयर है ये, और शुगर के अंदर काफ़ी बढ़िया रिटर्न आपको बलरामपुर जी ने दे दिया है। आ, श्रीकांत सर, मैं एक मिनट के लिए वापस आपके पास आ रहा हूँ। ये बजाज हिंदुस्तान आप कह रहे हो कि चालीस रुपये पे ले लो, सैंतीस रुपये का आपने एक स्टॉप लॉस दिया है, पचपन रुपये का आप इसके अंदर टारगेट दे रहे हो। मेरे को सर ये बताओ, मेरे को शेयर की क्वांटिटी कितनी रखनी है? मतलब आप मेरे को शेयर्स मत बताओ, बट मेरे को ये बता दो कि परसेंटेज में पूरा पैसा जो मैं शुगर में डालना चाहता हूँ डाल दूँ इसमें?
देखिए वैसे इस लेवल पे अगर मैं इस पर्टिकुलर स्टॉक को अगर रेकमेंड कर रहा हूँ और विद स्टॉप लॉस अगर दे रहा हूँ तो मैं ये कहूँगा कि अगर इसमें अगर आपको इस पर्टिकुलर स्टॉक को अगर अक्यूमुलेट करना है, क्योंकि इसमें राउंडिंग बॉटम फॉर्मेशन बना है, और अगर लॉन्ग टर्म व्यू रखना है काफी, जिसमें हमें लगता है कि ये 80 से लेके 100 के लेवल्स भी दिखा सकता है, तो आप इसको ट्रांचेस में खरीदें। बट अगर आपको एक स्पेसिफिक ट्रेडिंग कॉल लेना है और स्पेसिफिक मोमेंटम के साथ किसी स्टॉक में अगर पार्टिसिपेट करना है फ्रॉम द सेम सेक्टर, तो फिर मैं कहूंगा कि आपकी जो क्वांटिटी है वो थोड़ी कम होनी चाहिए, आपका जो वैल्यू वाइज एक्सपोजर है वो कम होना चाहिए। जितना आप किसी पर्टिकुलर ट्रेडिंग कॉल के लिए हमेशा किसी एक स्टॉक के लिए इन्वेस्ट करते रहेंगे उतना ही अमाउंट रखिए। Over over and above current level से ट्रेडिंग करने के लिए मैं नहीं कहूंगा, लेकिन यस बिल्कुल 37 के स्टॉप लॉस के साथ आप जितना भी आपका जो एक रेगुलर क्वांटिटी होगा वो आप बिल्कुल इसमें करंट लेवल से भी खरीद सकते हैं।
मैं समझ गया सर, आपके पास ज़्यादा लिवरेज लेना नहीं है, जो पैसा है आपके पास थोड़ा उसके अंदर से दिमाग लगा के लगाना है। देखिए कुछ शेयर ऐसे होते हैं जो आपको प्राइस से और अपनी थीम से ल्योर करते हैं, अपनी तरफ खींचते हैं, लेकिन आपको ना फिर भी डिसिप्लिन को नहीं भूलना है मार्केट के। और मार्केट का डिसिप्लिन ये कहता है कि थोड़ा डिवर्सिफाइड हो। अगर थेमेटिक शेयर्स आप पकड़ रहे हो, से मान लो एक थीम आपने शुगर की पकड़ी है, ऑलरेडी आप दो शेयर्स में पहले से इन्वेस्टेड हो, तो तीसरे शेयर को भी उसी थीम का पार्ट बना के उसका एलोकेशन करना। ये नहीं कि उसके लिए अलग से एक फंड निकाल के आप अलग से उसके अंदर डालो, नहीं, ऐसा मत करना। इसलिए आपके सामने मैंने थोड़ा समय लेके ये बजाज हिंदुस्तान के बारे में पता किया, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों के पास अलग-अलग शुगर कंपनीज होंगी, किसी न किसी रूप में भी होंगी।
मान लो मेजोरिटी के पास बलरामपुर चीनी है तो स्विच कर सकते हो Balram to Bajaj Hindustan, but Balram के साथ आप बजाज हिंदुस्तान रख रहे हो तो मेरे को लग रहा है एक्सपोजर बढ़ा दोगे अपना आप, तो इसलिए थोड़ा चेक करके लेना, अलग अलग कंपनीज आपको थोड़ा देखभाल के ही लेनी चाहिए। आगे बढ़े, एक दो शेयर जरा और चेक करवा लेते हैं। ये गॉडफ्रे फिलिप्स के अंदर क्या हो गया मिस्टर बासु, ये क्या हो रहा है इस शेयर के अंदर? ये तो चले ही जा रहा है, किसी तरह से रुक नहीं रहा, सिगरेट से तो नहीं चल रहा, ये बात तो तय है, ये फिक्स है, ये सिगरेट से नहीं चल रहा। ऐसा क्या हो गया कि एक सिगरेट पीने लोग ज़्यादा हो गया क्या, या मार्जिन बढ़ गया एकदम से? दिखाना एक बार इसका मंथली चार्ट भी दिखाओ, ये तो ग्यारह परसेंट तो आज का ही है, मंथली चार्ट भी दिखाओ। सर इसकी आपने स्टडी किया हुआ इस शेयर को आपने मिस्टर बासु? लैंड बैंक वगैरह ये सब और कुछ थीम तो नहीं चल रही है इसके अंदर?
मैंने स्टडी नहीं किया है तो बोलना मुश्किल है।
कोई बात नहीं सर, आप फिर, फिर नहीं पूछूंगा मैं आपसे भी, क्योंकि फिर इसके बारे में ना ये पता नहीं लग पाएगा। आ, एक काम करते हैं, एक टेक्निकल व्यू ले लेता हूँ मैं और ज़रा वो चेक करवा लेते हैं। आ, आदित्य ज़रा आप चेक करना गॉडफ्रे फिलिप्स।
सॉरी,
चैनल का रेजिस्टेंस अभी 5100 पे आ रहा है, तो उस हिसाब से नियर टर्म में मुझे लगता है कि शायद थोड़ा कुछ अभी रिस्क रिवॉर्ड इतना सही नहीं बैठ रहा। एक बार 5100 के ऊपर स्टॉक सेटल हो जाता है तो फिर एक नई दौड़ लगा सकता है, बट मुझे लगता है शायद शॉर्ट टर्म में स्टॉक अभी रेजिस्टेंस को अप्रोच कर रहा है, तो रिस्क रिवॉर्ड अभी अच्छा नहीं है बाय के लिए।
ठीक है, ओके, ठीक है, रिस्क रिवॉर्ड आप कह रहे हैं उतना ठीक नहीं है अभी। मिस्टर बासु आप कुछ कहना चाह रहे हैं इसके बारे में?
एक्चुअली मुझे जस्ट याद आया कि गॉडफ्रे फिलिप्स में आई थिंक जो मेन ट्रिगर जो है वो मार्लबोरो का जो वो आ, काम करते हैं उसका डिमांड काफी स्ट्रांग हो रहा है ओवर लास्ट छह महीना एक साल से, तो उसका इफेक्ट हो सकता है, बट लास्ट कुछ दिनों में क्यों बढ़ रहा है वो नहीं पता।
ठीक है, कोई बात नहीं, हम भी पता करने की कोशिश करेंगे और मैं कल खुद ही लेके आऊँगा आपके लिए ट्रिगर्स, ये सारी सिगरेट कंपनीज के अंदर ऐसा क्यों हो रहा है। आईटीसी तो ब्लेंडेड है विद एफएमसीजी बिजनेस, बट अगर आप और चेक करोगे ना, वीएसटी नाम की भी एक कंपनी पर जरा दिखाना वीएसटी का मंथली रिटर्न कितना है, स्क्रीन पर दिखाना, वीएसटी इंडस्ट्रीज़ होगा एक, आईटीसी छोड़ दो तो ब्लेंडेड कंपनी है, इसके अंदर एफएमसीजी, खाली वीएसटी इंडस्ट्रीज़ दिखाओ, ये आज का दो परसेंट है। मंथली दिखाना वीएसटी का, वीएसटी का मंथली प्रोड्यूसर साहब मंथ का चार्ट दिखाओ वीएसटी इंडस्ट्रीज़ का, और ये ज़रा नहीं चला हुआ। ठीक है, पता करते हैं कुछ ट्रिगर्स मैं आपको ढूंढ ढांड के मैं अभी आपके सामने रखूंगा और कल हम गॉडफ्रे फिलिप्स की एक अलग से ज़रूर बात करेंगे। शेयर ऐसे नहीं चल रहा, इसके अंदर मोमेंटो है। एक छोटा सा ब्रेक लेना है, एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद तुरंत लौट रहे हैं।
ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत है। Nifty ऊपर, Nifty Bank नीचे, लेकिन अगर Nifty की तेजी अगर आप देखेंगे तो हल्की सी तेजी है, चौबीस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर के आसपास टिकने की कोशिश हो रही है। ऑटो Stocks कमजोर है, प्रॉफिट टेकिंग हो रही है, मतलब जो गेन्स थे एमएनएम के शुक्रवार के ऑलमोस्ट आज वो पूरे के पूरे इरेज हो गए। तीन परसेंट के आसपास की कमजोरी के साथ ये ट्रेड कर रहा है। Bajaj auto है करीब एक सवा परसेंट नीचे, लेकिन एक सेगमेंट है जहां पर हम देखने की तेजी हो रही है, वो है इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज का। डिक्सन टेक आज ऊपर है। डिक्सन टेक के अगर साथ में अगर आप देखेंगे तो अंबर एंटरप्राइजेस भी चल रहा है, सिरमा एसजीएस चल रहा है, केन्स टेक चल रहा है। तो कमजोर बाजार में ये सब शेयर दौड़ लगा रहे हैं। और डिक्सन को अगर आप साल भर में देखेंगे तो डबल से ज्यादा होकर ये शेयर कारोबार कर रहा है। और श्रीकांत जी, आपसे जानना चाहेंगे, मान लीजिए किसी को अगर पोजिशनल बेट लेना हो अगर इन Stocks में, तो आपको बेहतर क्या लग रहा है, कहां पर मौके खोजने चाहिए?
देखिए, तो अगर इस पर्टिकुलर सेक्टर की बात करें तो मुझे लगता है कि हर एक स्टॉक काफी एक्सपेंसिवली ट्रेड कर रहा है, बट साथ ही साथ अगर इसके रिलेटिव आउट परफॉर्मेंस को देखें तो डिक्सन टेक्नोलॉजी अगर आप देखें तो वो अपने काफी एक्सट्रीम लेवल्स पे खड़ा है। मल्टीपल टाइम्स उसने 12,800, 850 के करीब रेजिस्टेंस लिया है और वहां से रिएक्ट हुआ है। uh, मैं कहूँगा कि टेक्निकली इसे शायद ये, ये कंसोलिडेशन में भी शायद जा चुका है, लेकिन अगर आप इन तीनों में से किसी एक स्टॉक को अगर चुनना चाहेंगे तो मैं कहूँगा कि अंबर एंटरप्राइजेस ये स्टॉक सही लग रहा है। ये four one eight three, four one, four two double zero के करीब ट्रेड कर रहा है, तो 4200 के करीब अगर इसे खरीदना है तो मुझे लगता है कि इसमें गुंजाइश है कि ये स्टॉक वापस एक बार 5000 के लेवल्स दिखा सकता है। ये काफी ग्रेजुअली बढ़ रहा है, हमेशा बढ़ने के बाद एक करेक्शन देता है और फिर वापस रैली करता है। तो करंट लेवल से तो मैं कहूंगा कि ये अंबर एंटरप्राइजेस ये एक अच्छा कैंडिडेट है इस पर्टिकुलर सेक्टर से खरीदने के लिए।
अंबर एंटरप्राइजेस ये थोड़ा सा कम चला भी है, अगर डिक्सन से तुलना करेंगे तो साल भर में 40-45 परसेंट के गेन्स दिए हैं, तो अंबर में अभी भी गुंजाइश है। डिक्सन थोड़ा सा ना वैल्यूएशन के लिहाज से भी और भाव के लिहाज से भी, दोनों के लिहाज से अब ये ठीक नहीं लग रहा है इस लेवल पर आके। साढ़े बारह तेरह हजार रुपए के आसपास का स्टॉक हो गया डिक्सन का। आ, एक शेयर जरा पॉली मेडिक्योर आप चेक करेंगे आदित्य, क्योंकि हम इसमें देख रहे हैं कि वी रिकवरी है। जुलाई में जिस भाव से गिरा शेयर अठारह सौ रुपए के आसपास आकर वहां से सपोर्ट लिया और फिर से चल रहा है ये पॉली मेडिक्योर। क्या ये जो तेजी है ये सस्टेन करेगी आपको लग रहा है? और खैर आज तो दस परसेंट के आसपास की तेजी हो गई है, अभी ठीक है एंट्री के लिए या फिर आदित्य महंगा मतलब थोड़ा सा ज्यादा चल गया ये?
I think yes, यहाँ पे रिकवरी जो है वो सस्टेन कर सकती है, क्योंकि जिस हिसाब से शार्प रिकवरी इसने बनाई है, ऑलमोस्ट राउंडिंग बॉटम बना के जो स्टॉक चल रहा है, तो एक टाइम लेके कंसोलिडेट करके अच्छे से अक्यूमुलेशन देख के स्टॉक बढ़ रहा है। और आज भी थोड़ा सा वॉल्यूम में स्पाइक आया है, तो मुझे लगता है यहाँ पे इंस्टीट्यूशनल इंटरेस्ट बन रहा है, तो बिल्कुल इस स्टॉक के साथ आगे बढ़ सकते हैं। इसको टू वन टू वन में खरीद सकते हैं, स्टॉप लॉस रखना चाहिए 1970 का, और इसमें टारगेट रहेंगे 2200 से लेके, इसमें टारगेट रहेंगे 2250 से लेके 2400 के।
ठीक है, 2400 रुपए तक के टारगेट पॉली मेडिक्योर के लिए। एक शेयर जिसके बिना चर्चा थोड़ी सी अधूरी है, क्योंकि जब से लिस्टिंग में हुई है तब से वो शेयर चर्चा में है, वो है ओला इलेक्ट्रिक का। इलेक्ट्रिक रफ्तार है और लिस्टिंग के भाव से ये शेयर दोगुना हो गया है और दोगुना होने के बाद अब जिनके पास है वो तो खुश हैं, लेकिन थोड़ी सी मन में चिंता भी है, क्या ओवर वैल्यूएशन का शिकार हो गया है शेयर ये, और जिनके पास नहीं है वो वेट कर रहे हैं कि क्या ये गिरेगा अब यहाँ से और फिर एंट्री करनी चाहिए। ब्रोकरेज हाउसेस क्या मान रहे हैं और शेयर के लिए ट्रिगर क्या बन रहे हैं, ये सब कुछ लेकर हमारे सहयोगी शरद दुबे जुड़ गए हैं। शरद बताइए, क्या ट्रिगर्स हैं ये तेजी के लिए, लगातार भाग रहा है शेयर ये, और ब्रोकरेज हाउसेस क्या कह रहे हैं इसके बारे में?
जी बिल्कुल, ओला इलेक्ट्रिक फोकस में रहेगा और आईपीओ प्राइस से अभी तक ऑलमोस्ट स्टॉक डबल हो चुकी है। अब देखा जाए आईपीओ प्राइस जो सेवेंटी टू रुपीज़ का था, वहाँ से स्टॉक में 90 परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न जो है देखने मिला है। लेकिन क्या अहम ट्रिगर्स हैं ओला के, उस पर हम फोकस करते हैं। सबसे पहले बात करें तो वित्त साल 2030 में टू व्हीलर ईवी की जो सेगमेंट है वहाँ पे मार्केट की बड़ी ग्रोथ की संभव है। आंकड़ों की अगर बात करें तो टू व्हीलर मार्केट शेयर जो है छः परसेंट से बढ़ के तीस परसेंट हो सकता है। तो आप सोच सकते हैं कितना मोमेंटम आगे जाते हुए देखने मिल सकता है। इस मार्केट में जो है ओला का खुद मार्केट शेयर चालीस परसेंट का है, यानी कि मार्केट शेयर लीडर ऑलरेडी हैं। इसके अलावा एबिडा मार्जिन पंद्रह परसेंट है और आइस व्हीकल जो कंबशन वाले व्हीकल्स होते हैं उनके के जो है व्हीकल्स के करीब ये मार्जिन्स आए जा रहे हैं। आइस आपका होता है इंटरनल कंबशन इंजन। अगले पाँच साल में जो आइस मार्केट है ये शेयर में गिरावट की जो है असर देखने मिल सकते हैं, यानी कि ईवी पे ज़्यादा फोकस रहेगा क्योंकि मार्केट शेयर लॉस होने लगे हैं। आइस के जो मार्केट शेयर है 94 परसेंट से घटकर 70 परसेंट होने का जो है आसार लग रहा है। टू व्हीलर ईवी सेगमेंट में चार दिग्गजों का दबदबा ज़्यादा दिखेगा आगे जाते हुए, यानी कि बड़े प्लेयर्स एक साथ आएंगे तो कंसोलिडेशन देखने मिलेगा आगे जाते हुए। अब इस सेगमेंट में जो है होंडा की भी एंट्री का जो है असर होने वाला है। और ओवरऑल देखा जाए तो पिछले डेढ़ साल में जो आईसी का टू व्हीलर शेयरों में जो है तेज़ी ऑलरेडी देखी गई है और थोड़ी सी री रेटिंग भी हुई है। ओला की वैल्यूएशन की अगर बात करें तो 2023 से 20 गुना से चढ़ के अब 30 गुना का वैल्यूएशन हो गया है। और टू व्हीलर ईवी में जो ज़ोरदार ग्रोथ का कारण है ओला के महंगे वैल्यूएशन का भी, तो ऑफकोर्स एक रब ऑफ जो है उनके पीयर्स में भी देखने मिल रहा है। बट हमारा फोकस है ओला इलेक्ट्रिक मोबिलिटी, जहाँ पे स्टॉक पे फोकस है।
ठीक है, तो ओला के बारे में जानकारी थी। लिस्टिंग के बाद ये दोगुना हो चुका है। आज तो दस परसेंट का इसमें अपर सर्किट भी लगा और ये शेयर काफ़ी इंटरेस्टिंग था। छिहत्तर रुपये का रेट था जब इसकी लिस्टिंग हुई और आज एक सौ चालीस रुपये प्लस का रेट है। खैर आगे बढ़ते हैं। इस शेयर्स के अलावा और भी कई सारे शेयर्स हैं जहां पर आज आप नज़र रख सकते हैं। एक दो शेयर ज़रा समझते हैं इनसे, श्रीकांत से। श्रीकांत जी, कोई B T S T S T B T दोगे आप या हम ही पूछें आपसे?
नहीं नहीं बिल्कुल, अरे क्यों नहीं। इनफैक्ट मार्केट की अगर क्लोजिंग देखी जाए तो अभी भी काफी इंटैक्ट है। आ, कल के दिन में हमने यानी कि फ्राइडे के दिन हमने काफी बड़ी रैली मार्केट में देखी थी, तो उसके बाद मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसे होता है कि मार्केट थोड़ा साइडवेज कंसोलिडेट करता है और फिर वापस से उसी ट्रेंड को most of the time continue भी करता है। तो हमें लगता है कि इनफैक्ट कल के दिन में हमें कुछ मार्केट में और तेजी देखने मिल सकती है और अगर इस पर्टिकुलर तेजी को अगर हमें राइड करना है तो सबसे बढ़िया कैंडिडेट मैं कहूंगा कि इस पर्टिकुलर लेवल्स पे रिलायंस इंडस्ट्रीज है, जो उनतीस सौ अस्सी, उनतीस सौ पचहत्तर के करीब ट्रेड कर रहा है। करंट लेवल से अगर मैं इसे ट्रेड करता हूं तो जो मेरे स्टॉप लॉसेस रहेंगे वो रहेंगे उनतीस सौ चालीस रुपए के, यानी कि यहाँ से तकरीबन चालीस पॉइंट का हमें स्टॉप लॉस रखना काफी जरूरी है। लेकिन हमें लगता है कि ये स्टॉक कम से कम तीन हजार पचास से लेकर तीन हजार नब्बे के भी लेवल्स दिखा सकता है और इस पर्टिकुलर स्टॉक ने काफी अच्छा अंडर परफॉर्म भी किया है। तो इस पर्टिकुलर रैली में अगर कुछ मोमेंटम बने तो रिलायंस इंडस्ट्रीज में हम तेजी एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
रैली को वैसे भी बेड़ा पार करने के लिए बड़ा शेयर की ज़रूरत है। मैं सुबह हमेशा आपको पाँच शेयर नोटिस करवाता हूँ, उसमें से एक रिलायंस भी नोटिस करवाता हूँ। सर आपको बता रहे हैं two two nine seven zero four zero माफ़ कीजिए, ठीक है, उनतीस सौ चालीस। तो उनतीस सौ चालीस का एक स्टॉप लगाओ, थ्री ज़ीरो फाइव ज़ीरो और नब्बे, यानी कि three zero five zero nine zero तक का टारगेट है। आप इसको रखिएगा ध्यान में। छोटा मोटा डिप मिल जाता तो ठीक है, नहीं तो अच्छा डिप नहीं मिलता तो फिर बोले सर हम फिर क्या करें, हम अपनी आंखों से जाने दें क्या शेयर को? नहीं, शेयर को अपनी आंखों के सामने से मत जाने दो, दस की जगह दो ले लो, कुछ तो एंट्री करो। हाँ डिप आ जाता है, आपके रेट अच्छे मिल जाते हैं, आप एंट्री अच्छे लेवल पे करते हो, तब तो अपने हिसाब से क्वांटिटी रखो। बोले जी हम तो डिप की वेट ही करते रहते हैं सर, हमारी आंखों के सामने से शेयर निकल जाते हैं, हम कुछ नहीं कर सकते। तो उन लोगों की, उन लोगों का एक ही सोल्यूशन है अभी, एक दो शेयर छोटा मोटा लैब टेस्टिंग काइंड ऑफ ना फॉर्मूले अपना के आप ले लो। वैसे तो मेजोरिटी हमेशा अपने भाव पे लेनी चाहिए, लेकिन फिर भी अगर उनका ऐसा लग रहा है कि हमसे मिस होता है, हम थोड़ा डिले हो जाते हैं, हम एक्शन और हमारे सोचने में थोड़ा फ़र्क आता है, तो दो चार शेयर, पाँच शेयर, दस शेयर, जैसे आपका वैसे आप चलता हो परसेंटेज में अपना कैलकुलेशन बिठाना, ठीक है जी। ये हो गया रिलायंस इंडस्ट्रीज। गोडफ्रे फिलिप्स दिखाना, उसमें बीस परसेंट का अपर सर्किट लग गया। गोडफ्रे फिलिप्स सिगरेट बनाने वाली कंपनी, बासु मलिक से जो पता कर रहा था, वो शायद कुछ मालवारों के बारे में भी आपको बता रहे थे। ये शेयर पे अभी ट्वेंटी परसेंट का सर्किट लगा, डेज हाई बंद हुआ है ये। कल ज़रूर आपके सामने बता, मेरे पास एक इन्फॉर्मेशन आई एक्चुअली इसके बारे में, मैं प्रोटोकॉल के तहत आपको बता नहीं सकता था वो। आ, मेरे को ऐसा लग ही रहा था कि ये शेयर कहीं आज ही ना सर्किट मार दे। ठीक है, देखते हैं कल तक मैं उसको एक बार और काउंटर चेक कर लूँगा और जैसे होगा तो फिर मैं आपके सामने बात रखूँगा। शेयर बकायदा बीस परसेंट का अपर सर्किट पर लॉक हो गया। आप सोच के देखो ना, ऑलरेडी पंद्रह परसेंट चला हुआ शेयर को पाँच परसेंट चलने में कितने दो ही मिनट लगे।
ठीक है जी, देखते हैं क्या होता है आगे चल के, कुछ कुछ और शेयर्स भी होंगे, पता करते चलते हैं। पराज इंडस्ट्रीज़ तो 755 का ऑलरेडी डिस्कस हुआ है, हमने भी आपको पहले बताया था। वरुण बेवरेजेस के अंदर कल की गिरावट थी हल्की, आज वापस से पाँच परसेंट ऊपर आया है। श्रीकांत सर एक बार ज़रा वरुण बेवरेजेस पे अपना टेक देना। वरुण बेवरेजेस, मैं इन्वेस्टर हूँ सर, स्विंग ट्रेडर ट्रेडर नहीं हूँ, इन्वेस्टर हूँ, इस रेट पे भी ले लूँ?
ओवरऑल टेक्निकल पैटर्न को देखें तो इसमें मल्टीपल टाइम्स इसमें हायर टॉप हायर बॉटम की सीरीज बनी है। नो डाउट कि इस बार का इसका करेक्शन थोड़ा डीपर था, लेकिन अगर इसके मंथली चार्ट को देखें या वीकली चार्ट को देखें तो यहाँ पे कहीं भी किधर भी कोई ऐसा कोई बड़ा डैमेज या कोई बड़ा जो ओवरऑल टेक्निकल पैटर्न में कोई बड़ा चेंज हुआ नहीं है। और ये रेगुलरली ऐसे कुछ करेक्शन देता है, उसके बाद वापस से रैली रिज्यूम करता है। इनफैक्ट आज की जो रैली है मैं कहूँगा काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आज की जो रिकवरी बनी है। और करंट लेवल से अगर मुझे इसे लॉन्ग करना है तो ये 10% का स्टॉप लॉस हमें रखना पड़ेगा अगर आपको पोजिशनल व्यू के बेसिस पे अगर खरीदना है तो। बट अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो बिल्कुल एज पर जैसे आपने थोड़ी देर पहले कहा कि डिसिप्लिन और पेशेंस रखते हुए अगर आप इन्वेस्टमेंट्स करते हो तो ऐसे स्टॉक आपको काफी अच्छा रिटर्न्स देते हैं। और जिसने भी इसमें पेशेंस रखा था 1700 जाने के बाद अब 1500 में ये स्टॉक मिल रहा है तो बिल्कुल इसे लॉन्ग किया जा सकता है। हमें लगता है कि ये स्टॉक वापस से एक बार 2000 या 2050 के लेवल्स दिखा सकता है based on its technical formation.
Sir actually पता है इस शेयर मैंने आपसे इन्वेस्टर के लिए क्यों पूछा, मैंने ना कल एक वीडियो देखा, वो एक यूट्यूबर का था, मेरे को कोई संकोच नहीं है बताने में कि सिर्फ टेलीविज़न वालों के पास नॉलेज नॉलेज होती है, जो टीवी के बिना वाले लोग हैं उनके पास उल्टा ज़्यादा नॉलेज है, क्योंकि उनके पास ज़्यादा समय है पढ़ने का, वो ज़्यादा समझ लेते हैं, पढ़ लेते हैं। टेलीविज़न तो बेचारे क्या है, चार ग्राफिक्स डालते हैं और पढ़ लेते हैं जो भी है। मैंने जब पढ़ा उसकी पूरी वीडियो देखी वरुण बेवरेजेस के बारे में, तो उसके अंदर मेरे को पता लगा कि इनका पेप्सी के साथ जो टाई अप है वो 2039 तक का है और अभी हम चल रहे हैं 24 में, तो अगले 15 साल तक पेप्सी इनके साथ करार करके रखेगा। फिर उसी वीडियो में मैंने ये भी चेक किया कि अगर मान लो कोला वगैरह नहीं होता, उसकी जगह कुछ और आता है, तो औरों के लिए भी इन्होंने तैयारी कर रखी है। फिर कुछ और पता लगा इनके प्रमोटर्स के बारे में कि इनके प्रमोटर्स इंडिया के एटीन्थ रिचेस्ट पर्सन हुए हैं। ये कंपनी शायद 2016 में लिस्ट हुई थी। चार्ट दिखा पाएंगे? अच्छा नहीं दिखा पाए, पाँच साल का ही रहता इसमें तो। तो वैसे 2016 के अंदर लिस्ट हुई है, छः सात सात साल के अंदर इसके प्रॉफिटेबिलिटी एक्स में हुई है। और उसी वीडियो में मैंने ये भी चेक किया कि पेप्सी से ज़्यादा मार्जिन इसके पास है, जबकि पेप्सी का बॉटलर है ये, और इसने तीन चार कंपनी को एक्वायर कर लिया, तो इसकी मोनोपोलिस्टिक सिचुएशन है इस समय इंडिया के अंदर।
तो बहुत सारी चीज़ें, ये देखिए 2016 से लेके 2024 तक का 500 परसेंट का रिटर्न है। एक सौ तिहत्तर रुपये की कंपनी थी, आज ये पंद्रह सौ रुपये की कंपनी है। ये साढ़े बारह सौ रुपये का रिटर्न आपके सामने कैलकुलेटेड है। ये ये हमारे प्रोड्यूसर साहब, थैंक यू वेरी मच, आपने ये दिखा दिया। 2016 से एक कंपनी लिस्ट हुई थी, 8/11 से है ये लिस्टेड। ठीक है, तो कुछ कुछ मिलता रहता है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पढ़ते रहते हैं, समझते रहते हैं, आपके सामने रखते रहते हैं। ध्यान दीजिएगा इन सभी कंपनीज के लिए, इन्वेस्टर्स के लिए मैंने पता कर लिया था ये। अब तो समय ही हो रहा है, तीन मिनट रह गए हैं सिर्फ मार्केट के बंद होने में। ज़्यादा मैं पूछूंगा भी नहीं क्वेश्चंस, और काफ़ी सारे लोग तो आज त्यौहार में भी बिज़ी हैं और आप भी रहिएगा, अच्छे से त्योहारों को मनाइए। Kunal Parar ji, thank you very much आज समय देने के लिए। Abhishek Basu Malik, thank you very much. Shrikant Chauhan, thank you very much. Aditya Arora, thank you very much. आप एक मिनट के लिए रहिएगा, हम जरा क्लोज कर लें, फिर आपका स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर भी लेंगे। तो मैं शेयर आपसे नहीं पूछ रहा। अब आज के जरा शेयर्स दिखाइए पहले बढ़ने वाले। एक तो गोडफ्रे फिलिप्स के अंदर आज सर्किट लगा, त्रिवेणी इंजीनियरिंग, बलरामपुर चीनी, बजाज हिंदुस्तान शुगर के तीन महारथी आज सामने निकल के आए। पेंट में एशियन पेंट थोड़ी देर पहले आपको अजीत सर एक कॉल दे के गए। बर्जर पेंट की आज की क्लोजिंग काफ़ी अच्छी दिखी मेरे को। इसके अलावा आज बढ़ने वाले शेयर्स में एनसीसी भी काफ़ी इंटरेस्टिंग प्ले देके गया है। वोल्टास की आज की क्लोजिंग काफ़ी इंटरेस्टिंग है। एमएमटीसी 105 पे कल गैप के साथ खुल सकता है, तो जिनके पास है पोजीशंस अपना चेक एंड बैलेंस कर लेना। सुबह 101 पे आपको बताया था ये। डीसीएम श्रीराम में लास्ट में जो दो ढाई परसेंट का चेंज आया है बहुत इंपॉर्टेंट है। दिखाना जरा डीसीएम श्रीराम का लास्ट वाला चेंज दिखाना, उसमें एक सडन स्पाइक आया होगा प्राइस के अंदर। यस, यही आया है। छः परसेंट डेज हाई पे बंद हो रहा है। ये कुछ एक शेयर्स है जिनकी आज की क्लोजिंग काफ़ी काफ़ी अच्छी हुई है। अब मैं आपको ज़रा कुछ डेरिवेटिव्स के बड़े शेयर्स दिखाता हूँ, जैसे नालको, ग्लेनमार्क, इन दोनों की आज की अच्छी क्लोजिंग है, नालको की और ग्लेनमार्क की। ठीक, तो ये आज के अच्छे बढ़िया शेयर हैं। लूजर्स भी हैं डेरिवेटिव्स में, पीआई इंडस्ट्रीज़ है, एमएडएम में आज प्रॉफिट बुकिंग हुई है, जुबिलेंट फूड वर्क में आज प्रॉफिट बुकिंग हुई है। एडवांस डिक्लाइन के हिसाब से आज का दिन ठीक था। आज 80 पॉइंट हम गैप के साथ खुले, लेकिन उस 80 पॉइंट के गैप को मेंटेन नहीं किया। अच्छी बात यह रही कि चौबीस पाँच सौ के ऊपर प्रीवियस डे यानी कि शुक्रवार को क्लोजिंग थी, चौबीस पाँच सौ के ऊपर आपकी क्लोजिंग आज भी मिल रही है आपको। ठीक है, दूसरा प्लस पॉइंट, Bank Nifty में ज़्यादा डैमेज नहीं हुआ। Bank Nifty ने भी आज अपने आप को किसी तरह से पचास दो सौ के ऊपर मेंटेन रखा और 422 के आसपास क्लोज कर रहा है। 90 पॉइंट 100 पॉइंट कुछ नहीं होते, 100 पॉइंट तो गैप में जब मिले तब भी हमने कहा इसको कुछ नहीं होगा, या आप इसको छोड़ दीजिएगा। थोड़े सरकारी कंपनीज कल फिर से एक्टिव हो सकते हैं अगर बाज़ार फिर से ठीक चला। आईटी, फार्मास्यूटिकल्स, मेटल वाली कंपनीज को ग्लोबल में अगर कोई दिक्कत नहीं आई तो एक कॉन्टिन्यूटी इफेक्ट कल भी दिखा सकते हैं, इस पे भी आप ध्यान रखिएगा।
अगर कल कहीं भी थोड़ा दबाव आता है तो कल एफएमसीजी कंपनीज वापस से निकल के आएंगी सामने और उसमें कंजम्पशन वाली कंपनीज का ज़्यादा बोलबाला रहेगा। एचयूएल की ऑलरेडी एक सत्ताईस सौ की कॉल हमने ही आपको दिलवाई है बारह बजे के कार्यक्रम में, और अभी अभी मैंने अजीत सर से वो नक्की भी आपके लिए करवा दिया है। तो कुल मिला के आज की क्लोजिंग में no excitement, no aggression, no depression वाला मामला है। बहुत ज़्यादा खुशी नहीं, बहुत ज़्यादा गम नहीं, एक रूटीन ट्रेड हुआ, चर्निंग हुई, उस चर्निंग के बीच में कुछ कुछ सेक्टर्स ने अपनी अपनी पोजीशंस को थोड़ा ठीक किया, कुछ ने थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग की। थार की बात फ्राइडे को ही, लेकिन सोमवार आते आते थार का वो बुखार उतर गया और दो परसेंट आज एम एंड एम को नीचे जाना पड़ा। तो इसी चीज़ से आपको थोड़ा ध्यान रखना है। इवेंट के लिए तैयार रहिए, खबर के साथ तैयार रहिए, टाइमली अंदर और टाइमली एग्जिट करेंगे तो काम हो जाएगा। आपको अगर पोजिशनली ट्रेड लेना उसकी स्टॉक की लिस्ट अलग बनाइएगा। ठीक जी, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का। आदित्य, आपसे स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर की शुरुआत कर रहे हैं, कोई शेयर अगर आपके पास है तो उसका डिस्क्लोजर दे दो।
अ, जी, हमने जो भी स्टॉक की बात करी उसमें से कोई भी स्टॉक मैं नहीं होल्ड करता हूँ। हो सकता है आगे इनमें से कोई स्टॉक मैं क्लाइंट्स को रिकमेंड करूँ अगर पैटर्न अच्छे बने तो।
ठीक है, कौन सा कर सकते हो वैसे आप, कौन सा करना चाहते हो आप?
<laughs> अभी तो अ, मैं बाजार में थोड़ा सा लाइट रह रहा हूँ, ओवरनाइट बहुत रिस्क रहता है आजकल। <laughs> पर अगर कल कुछ नया बनेगा तो सोचेंगे बिल्कुल।
हम्म
<laughs>
ठीक है, हमें भी बता दीजिएगा, हम भी बता देंगे। स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर लगा के आदित्य अरोड़ा ने अपने क्लाइंट्स को बता दिया, आप भी देख लेना। श्रीकांत सर, आपके तरफ से स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर।
अ, बिल्कुल, तो देखिए जितने भी स्टॉक आज हमने डिस्कस किए हैं वो हमारे ग्रुप ऑफ कंपनीज भी हो सकते हैं, हमारे क्लाइंट्स के पास भी हो सकते हैं, लेकिन हमारा इनमें फिलहाल कोई परचेस या कोई खरीदारी या कोई बिक्री का सौदा नहीं हुआ है।
हम्म ठीक है, डन। कुणाल जी, आपकी तरफ से कोई डिस्क्लोजर?
वेल, जो दो स्टॉक हमने सजेस्ट किए सनफ्लैग और नितिन स्पिनर्स में मेरा पर्सनल इन्वेस्टमेंट कोई नहीं है, क्लाइंट वाइज इसमें इन्वेस्टमेंट हो सकता है।
ठीक है, डन। मिस्टर बसु मलिक, आपकी तरफ से कोई डिस्क्लोजर?
अ, हमने आज शायद कुछ उतना स्टॉक स्पेसिफिक बात नहीं किया, लेकिन अगर किया भी है तो ये अज्यूम करके चलिए कि मेरा पर्सनल इंटरेस्ट है उसमें।
हम्म ठीक है सर, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. आज आपने हमारे लिए टाइम निकाला, त्योहार का दिन है, आप इंजॉय कीजिए, मैं आपसे ज़्यादा समय और लूँगा नहीं, हमारा कार्यक्रम भी यही निपट रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you, thank you very much आज समय देने के लिए। तो मेरे को और अभिषेक को इजाज़त दे सकते हैं इस कार्यक्रम से इतना ही, नमस्कार।